हेलो एंड welcome. इस वीडियो में हमारे पास ये इंटीग्रेशन का प्रॉब्लम है। यहाँ पे हमने इसे इंटीग्रेट करना है। तो देखो, ये जो हमारे पास फंक्शन है ये मॉडुलस इनमें बना हुआ है। तो जब भी आपके पास मॉडुलस वाले क्वेश्चंस होते हैं, उनको इंटीग्रेट करना होता है, तो लिमिट बहुत ज़्यादा मैटर करती है, because ये जो फंक्शन है ये डिसकंटिन्यूअस है। आप डायरेक्ट वन टू फोर लिमिट नहीं लगा सकते हैं। ऐसा नहीं कि आप मोड हटा दो, वन टू फोर लिमिट लगा के इसे इंटीग्रेट कर दो, आप ऐसा नहीं कर सकते हैं। सबसे पहले हमें अलग-अलग इंटरवल्स में देखना है कि ये फंक्शन एक्चुअल में किस तरह से लिखे जाएंगे अलग-अलग इंटरवल्स में। अब एक सबसे इंपॉर्टेंट बात जो मॉडुलस के लिए आपको ध्यान में रखनी है वो ये है कि जब भी हमारे पास होता है मोड x माइनस ए, ये अगर है तो इसको किस तरह से लिखा जाएगा डिफरेंट इंटरवल्स में। तो अगर x लेस देन a है, यानी जब when x is less than a, तो ये आ जाता है यहाँ पे नेगेटिव साइन, और जब x ग्रेटर देन और इक्वल टू a है तो वहाँ पे नेगेटिव साइन नहीं आता है, एज it is आ जाता है। ये बहुत इंपॉर्टेंट है, because ऐसा क्यों हम करते हैं, because आप जानते हैं कि जो मॉडुलस होता है वो हमेशा पॉजिटिव आना चाहिए, एब्सोल्यूट वैल्यू फंक्शन। अब हमेशा पॉजिटिव कैसे आएगा? अगर x a से कम है, आप यहाँ पे सोच के देखो, अगर x a से यहाँ पे छोटा है, मान लो कि x अगर वन है और a to है, सिंप्लीफाई करके देखो आपको ये चीज़ पॉजिटिव मिलेगी, और अगर x a से बड़ा है तो ये तो पॉजिटिव है ही, इसीलिए इस तरह से लिखा जाता है। ये बात आप ध्यान में रखना, because अब यहाँ पे हम यूज़ करने वाले हैं, तो क्योंकि यहाँ पे वन टू थ्री ये अलग-अलग जगह पे ब्रेक हो रखा है, यानी अलग-अलग पॉइंट ऑफ डिसकंटिन्यूटी है, तो हमें हर एक इंटरवल पे देखना है कि इनकी वैल्यू क्या होगी। देखो अलग इंटरवल पे इसकी वैल्यू अलग-अलग होगी, जैसे इस तरह से अलग-अलग तरीके से लिखा जाएगा, ऐसे ही इसको अलग-अलग इंटरवल पे अलग-अलग तरीके से लिखा जाएगा, ऐसे ये है। तो सब तीनों के लिए देखते हैं। तो सबसे पहले अगर हम देखें इसके लिए, तो ये जो है अगर मैं x से लेस की बात करूं तो हम यहाँ पे माइनस साइन लगा देंगे, और अगर ये ग्रेटर देन इक्वल टू वन है तो यही माइनस साइन नहीं आएगा, ये एज it is आएगा। इसी तरह से हमारे पास x माइनस टू है, अगर जो x है वो लेस देन टू है तो ये नेगेटिव साइन आएगा, और अगर x ग्रेटर देन और इक्वल टू टू है तो यहाँ पे नेगेटिव साइन नहीं आएगा। और ऐसे ही x minus three का मोड जो है, अगर x लेस देन थ्री है तो यहाँ पे नेगेटिव साइन आएगा, और अगर x greater than equal to three है तो यहाँ पे नेगेटिव साइन नहीं आएगा, ये एज इट इज आएगा। अब यहाँ पे आप सोच के देखिए, ऐसा हम क्यों कर रहे हैं, बिकॉज हम इसको इस तरह से लिखते हैं कि ये एक्चुअल में पूरा पॉजिटिव ही रहे। अगर आप x वन से लेस पुट करते हैं, फॉर एग्जांपल ज़ीरो पुट करते हैं, तो आप नोटिस करेंगे कि ये पूरी चीज़ इवेंचुअली पॉजिटिव हो रही है, जो कि हमारा इसको लिखने का यही पर्पज़ होता है कि हमेशा पॉजिटिव रहे। और अगर वन से अगर आप ज़्यादा पुट करके यहाँ रखते हैं तो, तो पॉजिटिव ही रहेगा। ऐसे यहाँ पे आप देखेंगे कि टू से लेस अगर आप रखते हैं, यानी वन कुछ भी टू से लेस आप रखते हैं, तो आप नोटिस करेंगे कि ये जो चीज़ है ये पॉजिटिव आएगी इवेंचुअली, इसीलिए इस तरह से इसको लिखा जाता है। ऑलराइट, अब अगर आपको ये समझ आ गया है तो हम इस क्वेश्चन को करना शुरू करते हैं। तो अब हम यहाँ पे इसे ब्रेक करते हैं। तो जो पॉइंट ऑफ डिसकंटिन्यूटी है, यानी आप देख सकते हैं ये वन है, यानी वन के इधर उधर इसकी ये लिखने का तरीका चेंज हो जाता है। ऐसे ये फंक्शन टू के अगर आप लेफ्ट लिखेंगे और राइट लिखेंगे तो अलग होगा, ऐसे थ्री। तो basically one two three point of discontinuity यहाँ पे है। तो अब वन से लेस में तो कुछ है नहीं, वन से ही शुरू होगा यहाँ पे, क्योंकि ये लिमिट वन टू फोर है। तो सबसे पहले वन से लेके टू तक ये जाएगा, वन से टू तक। अब देखो अंदर जो ये हमारे अलग अलग तीनों फंक्शंस हमारे पास है मोड में, इसको किस तरह से लिखा जाएगा, वन से लेके टू तक देखो, यानी एक से ज़्यादा, वन से टू तक का मतलब है एक से बड़ा है पर टू से कम है। तो यहां पर अगर आप देखें तो ये आएगा पॉजिटिव, बिकॉज अगर वन से हम ज़्यादा रखते हैं तो ये पॉजिटिव आएगा। लेकिन अगर मैं इसकी बात करूँ तो ये नेगेटिव आएगा। क्यों? क्योंकि टू से लेस में ये चीज़ नेगेटिव है और लिमिट तो टू से लेस है, तो इसको हम लिखेंगे नेगेटिव, यानी ये वाला जो हमने लिखा था। और x माइनस थ्री का जो मोड है ये भी यहाँ पे नेगेटिव आएगा, बिकॉज थ्री से कम है, ये लिमिट थ्री से कम है यहाँ पे, तो थ्री से लेस में ये नेगेटिव लिखा जाता है। ठीक है, अब हम टू टू थ्री रखते हैं। तो टू टू थ्री में यानी जो यहाँ पर लिमिट है टू से थ्री है, तो डेफिनेटली वन से ज़्यादा है, तो ये जो चीज़ है एज इट इज़ आएगी, जैसे हमने यहाँ पे देखा लिखा था कि वन से अगर ज़्यादा हो तो ये हम लिखेंगे एक्स माइनस वन, और ये भी पॉजिटिव आएगा बिकॉज टू से ज़्यादा यहाँ पर है और टू से ज़्यादा में ग्रेटर देन टू में ये इस तरह से लिखा जाएगा, यानी पॉजिटिव तरह से। और जो ये है बिकॉज ये थ्री से लेस है तो यहाँ पर अभी भी नेगेटिव आएगा। और अब हमारे पास है थ्री टू फोर, तो उस केस में ये तो पॉजिटिव ही आएगा, ये भी पॉजिटिव आएगा बिकॉज यू नो 2 से तो ज़्यादा ही है यहाँ पे लिमिट, और ये भी इस बार पॉजिटिव आएगा बिकॉज 3 से ज़्यादा है, तो 3 से ज़्यादा है, ग्रेटर देन 3 में ये इस तरह से लिखा जाएगा। ओके, ये क्लियर हो गया है। अब हम इसको थोड़ा और सिंप्लीफाई करके लिखेंगे। 1 टू 2, देखो x यहाँ प्लस में है या माइनस में है या माइनस में है, तो x x cancel, minus x बचा, माइनस वन और ये माइनस माइनस का प्लस टू, माइनस माइनस का प्लस थ्री, तो ये फाइव हो गया, five minus one is four, two to three. अब ये x plus x two x, two x में से वन एक्स माइनस हुआ, x बचा, minus one minus two is minus three, but ये माइनस माइनस का प्लस हो जाएगा, तो basically plus three minus three cancel हो गया और ये आया। और यहाँ पर इंटीग्रेशन 3 टू 4, और ये जो है x plus x plus x यानी three x minus minus one minus two minus three यानी माइनस सिक्स, इसे हमने यहाँ पे लिख दिया है इस तरह से। और अब सिंपली हमें इंटीग्रेट करना है x square upon two plus four x, तो आई एम श्योर ये तो अब आपको पता ही होगा कैसे करना है integrate. X square upon two, two to three, three x square upon two, three to four, clear. अब पहले यहाँ पे हम रखते हैं अपर लिमिट, तो जब हम अपर लिमिट रखेंगे यानी 2 यहाँ पे रखो तो माइनस टू स्क्वायर हो जाएगा four, four upon two minus two आ जाएगा प्लस एट, वन हम यहाँ पे रखेंगे तो minus one upon two plus four, यहाँ पे अपर लिमिट रखेंगे तो 2 का स्क्वायर यानी अपर लिमिट रखेंगे 3 का स्क्वायर यानी nine upon two, lower limit two square four upon two. यहाँ पे अपर लिमिट रखेंगे 4 का square sixteen, sixteen upon two eight, eight three ज़ा ट्वेंटी फोर, लोअर, और अभी भी यहाँ पे अपर लिमिट ही आएगी इस तरह से, और लोअर लिमिट रखेंगे three square nine, nine three ज़ा twenty seven upon two minus six three ज़ा एटीन।
अब हम इसे सिंप्लीफाई करेंगे। सिक्स माइनस ये हो जाएगा seven upon two plus five upon two plus zero minus thirty six minus तो ये प्लस हो जाएगा नाइन अपॉन टू। ये हो गया थर्टीन माइनस सेवन, ये हो जाएगा twelve minus seven that is five upon two plus five upon two plus nine upon two और ये आ जाएगा नाइनटीन अपॉन टू और ये हमारा आंसर आ चुका है। ओके, वेल आई होप ये सोल्यूशन आपको समझ आया होगा। Thanks for watching.